IPL में श्रीशंद और हर्बजन सिंग के बीच का विवाद तो अभी भी सब को ज़रूर याद होगा अगर मैं चाहू तो उधर ही दवा सकता था उनको तो अगर ये आदमी पूरी गुसे में अगर ऐसा हरकते किये वो helplessness में मैं रोया IPL के inaugural सीजन में ही दोनों भारतिये प्लेयर्स की बीच वो controversial moment उस सीजन का major talking point बन गया इसमें कोई राज नहीं कि IPL के जैसे intense competition में कई बार प्लेयर्स अपना composure खो बैठते हैं इस वीडियो में IPL की 5 सबसे बड़ी famous fights के बारे में बात करेंगे हम विराट कोली वर्सेज रवी अश्विन IPL 2019 Royal challenges बैंगलोर के कप्तान कोली सबसे aggressive cricketers में से एक है ये तो सभी को पता है कि कोली को आउट करना कोई आसान काम नहीं इसलिए Kings 11 Punjab और RCB के बीच इस match में जब कोली आउट हुए तब Kings 11 Punjab के skipper रवी अश्विन ने widely celebrate किया और उन्हें proper send off दिया इसके बावजू Kings 11 Punjab को आखरी ओवर में जीतने के लिए 27 रंच आहिए थे उमेश आदव के ओवर के पहले ball पर च्छका लगा कर अश्विन ने equation को थोड़ा आसान बना दिया परन्तु अगले ही ball पर आउट हो गए और catch लेते वक्त विराट गोली ने उन्हें अपने aggression के साथ defitting reply दिया मुनाफ पटेल वसेज अमित मिश्रा IPL 2011 IPL के चौति सीजन में मुनाफ पटेल और अमित मिश्रा के बीच एक heated exchange हुआ मुंबई इंडियन्स वसेज डेकिन चार्जर की बीच इस मैच के आकरी ओवर में मिशी ने मुनाफ के पहली दो गेंदो पर boundary लगाया इस पर मुनाफ अपना composure खो बैठे और अमित मिश्रा के साथ विवाद में जुड़ गए इस altercation के बाद भी अमित मिश्रा ने उनकी गेंदो पर boundary लगाया और दोनों पिच पर ही कोलाइट कर गए Ultimately, Ampires को उन दो प्लेयर्स को अलग करना पड़ा हरबजन सिंग वर्सेज अमबाटी राइडू IPL 2016 उस सीजन दोनों हरबजन सिंग और अमबाटी राइडू मुंबई इंडिन्स के लिए खेल रहे थे राइजिंग पूने सूपर जायन्स के खिला मैच में सौरब तिवारी ने भज्जी की गेंद को पुल किया और फील्ड पर खड़े अमबाटी राइडू उसे बाउंडरी तक पहुँचने से पहले रोकने में असमर्थ रहे इसके कारण बेटरन स्पिनर को गुस्सा आ गया और उन्होंने राइडू को कंफरंट भी किया दोनों प्लेयर्स ने एक दूसरे के साथ हीटेड वर्ड्स एक्चेंज किये और एक दूसरे की तरफ चार्ज करने लगे लेकिन भज्जी फिर इंस्टिंटली कूल डाउन होकर राइडू के गले पर हाथ देखकर उन्हें बुलाने लगे राइडू ने उनका नियोता ठुकराया और दूसरी तरफ चले गए विराट कोली वर्सिस गौतन गंभीर आईपिल दोहजार तेरा केके आर के खिलाफ प्रदीव सांगवान की गेंद पर तीसरा च्छका लगाने की एटेंट में विराट कोली आउट हो गए केके आर के प्लेश का वाइड सेलिबरेशन विराट को ओफेंसिव लगा और उन्होंने बोलर्स और प्लेश के साथ वर्ड्स एक्षेंज किए गुस्से में आकर गंभीर कोहली की तरफ चार्च करने लगे और KKR के प्लेयर्स और अंपायर्स के इंटर्वेंशन के बाद ही वो अलग हुए इंडियन टीम के दो रेगिलर प्लेयर्स के बीच में ये टसल आज तक IPL के मोस्ट इंफेमस मोमेंट्स में से एक है हरबजन सिंग वर्सिज श्रीशंत IPL 2008 हरबजन सिंग और श्रीशंत के बीच ये slap gate controversy आज तक IPL के major controversies में से एक है इंडियन प्रीमिल लीग के पहले सीजन में ही इस अगली मोमेंट ने पूरे cricket community को हिला दिया मुंबई इंडियन्स के मैच हाड़ने के बाद Kings 11 पंजाब के श्रीशंत ने हरबजन सिंग को wind up करने की कोशिश की भज्जी जो shot tempered है उन्होंने जल्द ही अपना सारा composure खोकर गुसे में श्रीशंत को चाटा लगाया हाला कि IPL ने इस मोमेंट को टेलेकास्ट कभी नहीं किया लेकिन मैच के बाद श्रीशंत रोते हुए नजर आए और उनका ये image हर TV स्क्रीन पर कई दिनों तक टेलेकास्ट हुआ